अगर आप अपने lifetime खुशी और lifetime success चाते हैं प्यारे बच्चो तो आपको अपने काम से मुखबत करनी पड़ेगी और अगर आप अपने काम से मुखबत कर पाते हैं तो I really think कि आप लोग जिन्दगी भर के लिए successful हो सकते हैं Assalamualaikum students कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ बढ़िया होंगे कुछ students तो पैजान रहे होंगे और कुछ students शायद भूल गए हों तो मैं एक बार याद दिला दू कि ये प्लेटफॉर्म Wings Academy का प्लेटफॉर्म है ये प्लेटफॉर्म वो प्लेटफॉर्म है जो students की success के लिए student की काम्यावी के लिए भेहनत करता है ये सर वो सर है सालिक सर आपके जो आपको हर एक छोटी चोटी बड़ी से बड़ी डिटेल आपको देते हैं ताके बच्छों को कोई problem ना हो पाए due to certain circumstances हमारा जो पुराना YouTube चैनल था Wings Academy का उसमें कुछ issues आ गए और वो issues जो आए हैं वो किस वज़ा से हैं वो मैं particularly यहां पर discuss नहीं करने जा रहा हूं तो हम लोगों इसको कोशिश करी resolve करने की बढ़ वो resolve नहीं हो पाई तो हम लोगों एक नया चैनल क्रिएट करना पड़ा विकॉस आपकी और हमारी bonding होना जरूरी है तो इस चैनल की growth के लिए भी आप लोगों का मुझे जैसे उस चैनल पर support मिला था वैसे ही इस चैनल पर भी support चाहिए ठाला कि उस चैनल बहुत ही प्यारे प्यारे content थे जो कि ह आपका support चाहिए आप लोग की दुआई चाहिए तो खेर ये तो हो गया हमारा YouTube चैनल के बारे में आज जो मेरा main target था या आपके सामने आने का वही है कि जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आप लोग को 9th entrance और 6th entrance का time बिल्कुल करीब है कहते हैं कि 9th or 6th entrance का test system सर पे है तो उसमें अभी बच्चे बहुत अच्छे से जातो जाहिद कर रहे हैं बच्चे बहुत अच्छे से महनत कर रहे हैं जो test series हो रही है उसमें बहुत अच्छे रिजल्ड दे रहे हैं and we really pray and we really wish कि आप लोग वहां पर भी बहुत अच्छा जो में एक्जाम है अपका रिकर मुस्लिम इनिवरसिटी का उसको भी बहुत अच्छे से करें और बहुत अच्छे से कामियाब हो यह हमारी दुआएं है और कोशिश है देखिए Wings Academy की पूरी की पूरी टीम अच्छे से अपने dedication दिखाते हुए अपने sincerity दिखाते हुए और कहते हैं कि अपने काम की प्रती महबबत दिखाते हुए अपने student से महबबत दिखाते हुए हम लोग ने काम किया हम लोग ने एक लंबी journey तरह करी और उसमें बच्छों को तयार किया अपने उनकी entrance के लिए ताके वह अपने entrance में अपने goal में जो उनके सपने देखे हुए है उसमें success full हो सकते हैं ठीक है basically मैं आज आपस लोग से एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों के लिए success matter करते हैं बच्छों के लिए success matter करते हैं अगर आप लोग success को अगर मैं खुशी से relate करूँ तो मैं आपसे कहूंगा अगर आप कुछ लबहाद की कुछ छोटे से time की कुछ छोटे से duration की खुशी चाहते हैं तो इसका best solution यह होता है कि आप कुछ imagine कर लो कुछ अच्छा को आप देख लो जैसे for example if you want to become a doctor just imagine that you are a doctor आप थोड़े से time के लिए खुश हो सकते हो और अगर आप कुछ लंबे time के लिए खुश होना चाहते हैं तो आप कहीं trip पे चले जाएए और आप खुश हो जाएंगे पर अगर आपको लंबे समय के लिए कह देना जिन्दगी भर की खुशी चाहिए तो यह बात मेरी अपन जिन्दगी भर के लिए successful हो सकते हैं तो let's hope for the best I think आप लोगों को मेरी बात समझ में आईगी और आप लोग उस पर काम करेंगे यह दो तीन दिन जो बचे में उस पर बहुत जारे जटके महनत करिए हलांके एक वीडियो आपके लिए और आने वाली है जिसमें आप 6th इंट इस्ट्रेस होना चाहिए या कितना इस्ट्रेस हमको लेना है या सबसे बेस्ट मैं कहूंगा क्या examination temperament होना चाहिए पहरे बच्छो उस पर हम लोग चर्चा करेंगा अपनी नेक्स वीडियो में जो कि आपकी इन्शालला खाला जाएगी जो कि आप लोगों के लिए बहुत हैल कर खाल रखिये अल्ला हाफिज